आउस्बिल्लाहिमिन श्याइतान अर्जीम बिस्मिल्ला इर्रह्मान इर्रहीम असलाम लेकूम स्टूडेंट्स होप यू विल बी फाइन एंड सेव अधूम तोड़े वी आर गूंग तो सॉल्व आवर शीट नंबर असेस्मेंट शीट नंबर ट्विटीवन आज हम अपने इस लेक्चर में शीट नंबर ट्विटीवन को सॉल्व करेंगे लेकिन वो सॉल्व करने से पहले आप लोगों को ये कहना है कि इस चैनल को लाजमी जो है वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपके पास जो फर्दर नोटिफिकेशन हैं वो आसके न्यू वीडियोज आसके लाइक करें, कुमेंट करें और शेयर करें तो लेट स्टार्ट आवर वर्क आज जो जैसे कि मैंने बताया आज हमने शीट नंबर ट्विटीवन सॉल्व करनी है तो यह आपको पता है कि इसके टोटल माउक 15 है और इस टोपिक में जो रिडिंग बुक पेज जो था वो 60 था उसके अकॉडिंगली मैंने जो है वो वर्ड्स मिनिन्ग उसमें से निकाले हैं और वर्ड्स संटेम्स निकाले हैं और एक कॉलम भी है ठीक है तो 5 नमबर के words meaning है, सबसे पहले question number 1 देखते हैं, write meanings of the following words तो यहाँ पर जो आपके पास words है, वो 5 हैं, जैसे के first है unusual, next है potential, next है convinced, next है defeat और last one है eliminated, तो इसके meanings मैंने यहाँ पर write किया हूँ है, आप देख सकते हैं, words, meaning first जो है unusual, ठीक है, तो unusual का मतलब है, गैर ममूली, ठीक है, गैर ममूली, unusual का मतलब है गैर ममूली, अच्छा जी, next word है, गैर ममूली मतलब के ममूल से हट के वो काम हो रहा होई, ठीक है, जैसे आम तोर पर वो काम होता है, वैसे ना हो गैर ममूली हो, ठीक है next word है potential, potential मतलब इसको इस्तादाग भी कहते हैं यनि के आपकी कुवत है मदाफत या कुवत ताकत आपके कुछ करने की जो है वो कुवत ठीक है, आप कुछ कर दिखाने की जोश, जजबा या वलवला ठीक है तो वो कुवत इसका meaning है, next है convinced, convince मतलब convince करना किसी को मनाना या काईल करना, ठीक है, convince मतलब काईल करना या किसी को मनाना तो इसका convinced मतलब काईल हुआ, next word है defeat, defeat का मतलब है शिकस्त यनि के शिकस्त कहते हैं हार को, जैसे फत्थे word है ना फत्थे मतलब के जीत इसी तरह defeat मतलब शिकस्त और उसका मज़ीद आगे इसको हम कहते हैं हार असान लफजों में next है eliminated, eliminated मतलब eliminate होना, निकलना या खतम होना ठीक है तो eliminated खतम हुई या खतम हुआ okay students यह था हमारा question number one next देखते हैं question number two जो के आपकी sheet पे use these words in your own sentences आप आप ने इन words को अपने sentences में अपने जुम्लों में इस्तमाल करना है जैसे के first word है accept ठीक है first word क्या है accept मतलब कबूल करना या मानना ठीक है तो इसका sentence है she did not accept her defeat उसने अपनी शिकस्त को नहीं माना कबूल नहीं किया next word है refused refused मतलब इनकार करना किसी काम से इनकार करना तो क्या sentence क्या इसका हम लिख सकते हैं बहुत easy है अली रफ्यूस्ट काम आवर होम अली ने इनकार कर दिया हमारे घर आने से next word है glory glory जो है इसको इसका मतलब हम अजमत कह सकते हैं या शानों शोकत ठीक है तो जैसे कि स्टोरी में हमने पढ़ा कि कैसे विल्मा जो है वो glory लेकिया अपने लिए और अपने वतन के लिए अपने मुलक के लिए तो इसका sentence है शी ब्रोट अग्लोरी तो हर कंट्री नेक्स्ट वर्ड वर्ड है कंटिंजेंट मतलब तसकन में पता है था कि यह दस्टे को कहते हैं यानि टीम को ग्रूप को टीम को तो क्या क्या होगा तसकन का दस्ता था उसने वह लड़ाई लड़ी ब्रेवली बहादरी से नेक्स्ट वर्ड है सुपरस्टार सुपरस्टार मतलब के चमकता सितारा तो क्या होगा इसका जुम्ला विल्मा वाउज सुपरस्टार के विल्मा जो थी एक चमकता स्टारा थी उसने अपने आपको मनवाया था उसने इक्वल फुटिंग में अपना प्रूव किया था ठीक है यह थे कॉस्ट नमबर वान और कॉस्ट नमबर टू कॉस्ट नमबर थ्री है मैच्च दा कॉलम को बी कॉलम के साथ मैच्च करना है वह असान है यह यह कुछ स्टेटमेंटैं जो के मैं अगर तो किया हुआ है मतलब यह कर लिया है तो इस complete करना है use करके sentence हो क्या है उसका बाकी जो उसका हिस्ता है sentence का वो क्या हो सकता है ठीक है तो जैसे के इसमें आप लिखा है मैंने पहले से ही column लिखा हुआ है और match भी कर दिया है ताकि आपको असानी से इसकी समझ आ सके जैसे के first day I have seen the movie अब इसमें से आपने देखना है कि आपने वह movie देख ली है तो अब क्या है उसके बारे में क्या column आ सकता है matching कि I don't want to see it again मैं इसको दबारा देखना नहीं चाहती हूं next is she has walked all the way कि वह सारे रस्ते चलती आई है अब उसे किस चीज की ज़रूरत है she'll need a cool drink तो मैंने she has walked all the way she'll need a cool drink इसको मैंने इसके साथ match किया next third statement है I haven't practiced my lines कि मैंने अभी तक जो है वो मैंने अपनी lines की practice नहीं की so I am afraid to go for the rehearsal मैं rehearsal पर जाने से खौफ सदा हूं next is she has written a book तो book उसने लिख ली है तो उसको किस चीज की जरूरत है अब she must give she must give it to a publisher यहीं कि अब वो उसने लिख ली है रिटन है book लिखी जा जुकी है तो किसकी जरूरत है उसको देने की to a publisher last is I have done my homework I have done my homework तो मैंने अपना homework कर लिया है I can play now अब मैं खेल सकता हूं तो last वाले को मैंने इदर से B column में first वाले के साथ मैच किया okay students यह था हमारा आज का question number last question number 3 आज हमने अपनी sheet number 21 solve की है उमीद है आप लोगों को अच्छे से समझ आ गही होगी जाते जाते फिर से वही बात आप लोगों को याद करवाना है कि इस चैनल को अगर तो आपने subscribe किया तो well and good अगर नहीं किया तो लाजमी इस चैनल को subscribe करें like करें comment करें आपको अपका feedback भी पता चले और share करें bell icon को press करें ताके जो है आपके पास new videos lectures notifications आ सके okay students फियमान अल्ला जजाक अल्ला